हाई गाईज, आ है नितु निगम and welcome to my channel MyParseHalawaan नितु निगम आज मैं आपके लिए SOF biggest allum read जो कि allum read exam के लिए biggest allum read माना जाता है उस allum read से साइंस allum read के questions paper sample paper उसके exam dates क्या है कौन कौन से बच्चे इस exam को participate कर सकते हैं exam का pattern क्या रहेगा, fees क्या रहेगी exam में आप कैसे participate कर सकते हैं exam कहां पर होगी इतने घंटें की exam होगी exam का medium क्या रहेगा यह सभी चीज़ें हम इस वीडियो में देखेंगे तो चलिए start करते हैं यह एक्जाम जो है एक्जाम के द्वारा ली जा रही है एक्जाम के द्वारा ही दे सकते हैं इंडिविच्वल डारेक्ट आप एक्जाम नहीं दे सकते हैं यह एक्जाम पर एक्जाम के 10 डेड़ है 18 अक्टुबर 12 नवंबर और 30 दिम्बर इनने से कोई भी एक्जाम द्वारा चूच की जाती है और आपके स्कूल नहीं जिस भी एक्जाम को इक्जाम डेट को चूचके हैं उसी डेट पर आपको एक्जाम देनी होती है एक्जाम जिसका जो है English में रहेगा और duration 1R का रहता है। अब इसके हम Sleevers और Sample Papers को देखेंगे। देखेंगे। चेटेजी Sleevers देखेंगे। सबसे पहले हम Sleevers देखेंगे। कोर्षिन विपर को तीन भागा में बाटा गया है। Logical Reasoning, Science and Achiever Section Science Olamperate के exam में थी सबसे पहले Logical Reasoning से related 5 questions रहते हैं जो per questions के marks 1 रहते हैं और science से 25 questions रहते हैं per question 1 marks और achiever section से 5 questions रहते हैं जिसने per question 2 marks रहते हैं इस प्रकार इसमें total 35 questions रहते हैं और time 1 खंटे का 1 hours का रहता है अब हम स्लेबस देखेंगे section 1 में pattern, analogy and classification, alphabet test, coding, decoding, ranking test, grouping of figure and figure matrix, mirror image, geometrical shape, embedded figure, possible combination, clock and calendar ये हमारा Logical Reasoning से related स्लेबस रहते हैं and section 2 में plants and animals, birds, food, housing, clothing and occupation, transport, communication and safety rule, human body, earth and universe, matter and matrix, light sound and force, our environment and section 3 जो की higher section है और achiever section के नाम से जाना जाता है जिसमें higher order thinking questions रहते हैं इसका स्लेबस, स्लेबस आइस पर एस section 1 इन, first and second जो स्लेबस हमने अभी रेट किया है उसी में से रहता है, अर्थात आपका बच्चा किसी भी बोर्ट से परदा हो जह है वार स्लेबस हो, स्लेबस हो almost हमारा स्लेबस जो है वो class की जो स्लेबस रहती है, science या EBS की वही स्लेबस यहाँ भी follow किया जा रहा है बस exam में question पूछने का pattern थोड़ा सब different रहता है और higher order thinking में question थोड़ा सब deeply पूछा जाता और धुमा कर पूछा जाता direct to direct questions उसमें नहीं रहते हैं तो चरी यह section 1 में देख लेटे हैं logical reasoning में किस तरह के question है पहला question है, which of the following clock so in the time to ask 20 minutes after 9.40 है अर्थार 9.40 मिनट अभी हो रही है उसके दो घंटे 20 मिनट के बाद क्या time होगा आप वो कौन सी घरी सोग करते हैं चलिए देखे इसको आप इस प्रकार मिला सकते हैं 9.40 और यहां पर हम लिख देते हैं 2.20 तो यह हो गया आपका 9-11 हो गया और यह 40 प्लस 20, 60 यानि 60 मिनट अभी एक खंटा यानि 12 और 1 कितना हो गया 12 यानि 12 बजना चाहिए तो चलिए इसमें हम देख लेते हैं कौन सी clock में 12 बज रहा है 12 o'clock किस clock में बताया जा रहा है तो option D is the correct answer option D में 12 o'clock किसो हो रहा है नेक्स question number 2 find the missing figure giver pattern given below चलिए इसमें एक pattern दिया जा रहा है इस प्रकार तिन तिम के यह pattern repeat हो रहा है पहले हमारा left हो रहा फिर राइट फिर triangle left right triangle left right triangle यहां पर भी क्या होना चाहिए left और इस प्रकार यह right and triangle तो यह options की घर जा रहा है options B में तो correct answer is option B चलिए next question number 3 हम देखते है find the odd one out a double b ball c column यह बेट d chair इसमें हम देख पा रहे है option a c and d यह तीनो furniture से related है जबकि b जो है हमारा playing से related है ball तो this is the odd one out correct answer is option B question number 4 question number 4 में अब science से related questions पूछे जाएंगे what can be reason that the taxi driver has to be more careful when driving on a rainy day than driving on the hot summer day इन में से कौन से region है जब taxi driver बारीस में गारी को चलाते हैं तो वह ज्यादा careful रहते हैं बन इस पत की summer day में taxi को चलाते समय a gravitational force between taxi and road is higher on a hot summer day d fractional force between taxi and road is lower on a rainy day c gravitational force between taxi and road is lower on a rainy day and d frictional force between taxi and road is lower on a hot summer day so correct answer हो जाता है आपर option d frictional force between taxi and road lower on a rainy day number five water droplet that are too heavy to flood make a for deep clouds c rain d smoke correct answer हो जाता है option c rain water droplet that are too heavy for flood making rain number six which of these organ system give safe and support to our body and protect the important organs of the body such as lungs, rain, heart etc. इन में से कौन सा ऐसा ओर्गन है जो हमारे body safe को support देता है साथ ही हमारे body के important organs जैसे lung, brain, heart इन सब को भी support करता है इन में से एक direct option है option c this is the skeleton skeleton पर हमारा body safe पुरा दिपन रहता है उस पर safe हमारा body का आता है skeleton के दोरह और यह हमारे important organ को भी protect करता है दुख है a short and board big, b board and flat big, c slender and big and d quantitative big correct answer है option b board and flat big number eight look at the classification table की नो table soon p and q are correctly responsive represented by fruits a table and in a table जिसमें से हमें बताना है quantity table, quantity double तो यहां पर answer हो जाता है eight का C plum and cotton यहां पर क्या है fruits हमारा edible है plum को हम खाशकते हैं और an edible cotton है तो correct answer is option c next question number हमारा achiever section से हो जाता है तो हम देखेंगे कि achiever section से किस प्रकार की questions आते हैं अचीवर section में इस प्रकार के when the shending grow depend on the seeds, leaves of nutrients until the first liver form, which of the following graphs directly identify the change mass of seed, leaf, x and y यहां mask के द्वारा seed की कैसे grow होती है यह हमें identify करना है तो यहां पर correct answer हो जाते हैं option a next question number 10 observe the given picture carefully and select correct conclusion regarding to liquid x, y and j यहां पर यह तीन image दिये गए है, इसके आधार के हमें बताना है कि regarding liquid x, y, j, फॉन से सही liquid x is transparent and liquid z is translucent b, liquid y, the opicu and liquid z is translucent c, liquid x is transparent and liquid z is opicu so correct answer है option c, liquid x is transparent, यह हमारे transparent रिख रहा है and liquid z is opicu तो यह थे question science olympiad class 3 के, I hope आपको यह helpful रहे science olympiad इक आपकी त्यारी करवाने में इसी प्रकार के education वीडियो के लिए आप हमारे साथ बने रहे thank you not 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 not